NBCC India limited में जो आपकी वैकेंसी आई हुई है, इसका अप्लाई ऑनलाइन का लिंक एक्टिवेट हो चुका है। इस वीडियो में आपको कंप्लीट ऑनलाइन फॉर्म भरने का प्रोसेस दिखाऊंगा, कैसे अपना ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं आप बिना किसी गलती के। उससे पहले मैं कुछ जानकारी दे दूँ इसमें, जैसे इसमें जो पोस्ट दी गई है आपकी जूनियर इंजीनियर की पोस्ट है। सैलरी की बात करें सत्ताईस हज़ार दो सौ सत्तर रुपये इसमें आपको सैलरी मिलेगी। टोटल साठ वैकेंसी दी गई, जनरल की उनतीस वैकेंसी, एससी की नौ वैकेंसी, एसटी की छः वैकेंसी, ओबीसी की आठ वैकेंसी, डब्ल्यू की आठ वैकेंसी, अठारह से अट्ठाईस साल एज है इसके लिए। क्वालिफिकेशन की बात करें तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियर के साथ और साठ परसेंट के साथ। नेक्स्ट पोस्ट आपकी जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की पोस्ट है, सत्ताईस हज़ार दो सौ सत्तर रुपये इसके लिए भी आपको सैलरी मिलेगी। टोटल बीस वैकेंसी दी गई, जनरल की नौ वैकेंसी, एससी की तीन वैकेंसी, ओबीसी की छः वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस की दो वैकेंसी, अठारह से अट्ठाईस साल एज इसके लिए भी तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के साथ साठ परसेंट साठ परसेंट के साथ। और जो नेक्स्ट पोस्ट आपकी जनरल मैनेजर की पोस्ट है, इसमें सत्तर हज़ार से दो लाख के बीच में आपको इसके लिए सैलरी मिलेगी। एक वैकेंसी दी गई है एससी कैटेगरी की वैकेंसी इसमें। एज की बात करें अठारह से छियालीस साल एज है इसके लिए। क्वालिफिकेशन की बात करें तीन साल का इंजीनियर सिविल इंजीनियर के साथ डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास, डिग्री होनी चाहिए साठ परसेंट के साथ और कुछ एक्सपीरियंस मांगा गया है इसमें। देखिए जो आपका अप्लाई ऑनलाइन का लिंक एक्टिवेट हुआ है, आज से ही आपका अप्लाई ऑनलाइन का लिंक एक्टिवेट हो चुका है। चौदह अप्रैल दो हज़ार बाईस इसकी लास्ट डेट रखी गई है। अब आपको मैं अप्लाई करके दिखाता हूँ कैसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आप भर सकते हैं। देखिए NBCC की ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पे दे दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में, उसे ज्वाइन जरूर कर लेना आप। यहाँ से आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर आप क्लिक करेंगे, रजिस्टर पर आप क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ से अपना अपनी ईमेल आईडी डालनी है अपनी, कंफर्म करेंगे, दोबारा से ईमेल आईडी को डालेंगे। उसके बाद यहाँ से आप पासवर्ड बनाएंगे। पासवर्ड आपको आठ डिजिट से ज़्यादा आपको पासवर्ड यहाँ पर बनाना है, कंफर्म करेंगे पासवर्ड को। उसके बाद यहाँ से एक मोबाइल नंबर डालेंगे, दोबारा से कंफर्म करेंगे मोबाइल नंबर को। और यहाँ से I am robot not robot पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से रजिस्टर पर आप क्लिक करेंगे। मैं जल्दी जल्दी फिलअप करके आपको रजिस्टर पर क्लिक करके दिखाता हूँ। देखिए जैसे आप रजिस्टर्ड पर क्लिक करते हैं, आपके पास एक ईमेल आईडी पे कोई ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद यहाँ से वैलिडेट पर आप क्लिक करेंगे। देखिए जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ से आप डेस्कटॉप है वो ओपन कर लेंगे आप। देखिए जो रजिस्ट्रेशन हमारा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ से आप स्टार्ट न्यू व्यूज एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे आप। जैसे इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ से कुछ आपको इंस्ट्रक्टर दी गई ना, आप अच्छे से रीड कर लेंगे। रीड करने के बाद यहाँ से कंफर्म क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। देखिए जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ से आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो यहाँ पर आप डालेंगे। जैसे मैंने जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल पोस्ट के लिए अप्लाई करना हो यहाँ पर डालेंगे आप। डालने के बाद सेव एज कंटिन्यू पर आप क्लिक करेंगे।
देखिए जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ से देखिए जो आपकी एज है वो अठारह साल से ज़्यादा है, कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद यहाँ से यस करेंगे। साठ परसेंट के साथ आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के साथ डिप्लोमा है तो यहाँ से यस करेंगे आप। यस करने के बाद सेव पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सेव एस नेक्स्ट करेंगे आप। जैसे इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ से आप टाइटल डालेंगे अपना, मिस्टर मिसेज जो भी हैं आप। उसके बाद यहाँ से अपना नाम डालेंगे, जो भी टेंथ क्लास की मार्कशीट में आपको नाम डालना है, मिडिल नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है। उसके बाद यहाँ से अपनी डेट ओवर डालेंगे, जो भी टेंथ क्लास की मार्कशीट में डेट ओवर तो डालेंगे। यहाँ से अपना जेंडर है वो सिलेक्ट कर लेंगे आप, मेल फीमेल जो भी है अपने अकॉर्डिंग यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से मैरिड अनमेरिड है वो सिलेक्ट कर लेंगे आप। यहाँ से आपकी ईमेल आईडी दिखा देगा, मोबाइल नंबर दिखा देगा, और कोई आप मोबाइल नंबर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ से अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे आप। यहाँ से अपनी कैटेगरी है वो सिलेक्ट कर लेंगे आप, जो भी कैटेगरी आपकी जनरल ओबीसी डब्ल्यू एस जो भी यहाँ से अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे आप। उसके बाद यहाँ से आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं तो यस नो कर सकते हैं, P W D candidate yes no कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद यहाँ से फादर की डिटेल डालेंगे आप। उसके बाद यहाँ से नाम डालेंगे आप, फादर का नाम डालेंगे, लास्ट नेम और मिडिल नेम डाल देंगे। उसके बाद यहाँ से अपना परमानेंट एड्रेस आपको डालना, अच्छे से फिलअप करना है। यहाँ से अपनी स्टेट है वो सिलेक्ट कर लेंगे आप, जिस भी स्टेट से हैं, यूटी से हैं, यहाँ से अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे आप। उसके बाद यहाँ से अपना विलेज सिटी जो भी है वो डालेंगे, पिन कोड डालेंगे। अगर आपका एड्रेस सेम है तो यहाँ से आप सेम पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ से सेव करेंगे। सेव एस करने के बाद यहाँ से सेव एस नेक्स्ट करेंगे आप। मैं आपको जल्दी से फिलअप करके दिखाता हूँ। देखिए जैसे ही आप नेक्स्ट करते हैं उसके बाद यहाँ से देखिए अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल डालेंगे आप। यहाँ से आप अपनी टेंथ क्लास की डिटेल डालेंगे, सब्जेक्ट डालेंगे, किस इंस्टीट्यूट बोर्ड से की थी वो डालेंगे, किस ईयर आपने की थी, परसेंटेज क्या थी, डिवीजन यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग, जो भी division A B C D जो भी थी। उसके बाद यहाँ से कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल डालना चाहते हो तो यहाँ से ऐड प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन पर डिटेल डाल सकते हैं आप। उसके बाद यहाँ से अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, टेंथ क्लास की मार्कशीट है वो अपलोड करेंगे आप, डिप्लोमा अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ से ग्रेजुएशन की अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ से पोस्ट ग्रेजुएशन है तो यहाँ से आप अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ से सेव एस नेक्स्ट करेंगे। सेव करने के बाद यहाँ से सेव एस नेक्स्ट करेंगे। मैं आपको जल्दी से फिलअप करके और सेव एस नेक्स्ट करके दिखाता हूँ। देखिए जैसे ही आप क्वालिफिकेशन डिटेल ऐड करते हैं उसके बाद यहाँ से आप अपनी एम्प्लॉयमेंट की डिटेल और डालेंगे। अगर आप एम्प्लॉयमेंट हैं में हैं तो यहाँ से अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, नहीं है तो आप यहाँ से सेव एस नेक्स्ट करेंगे। जैसे इस पर नेक्स्ट करते हैं आप, यहाँ से अपना फ़ोटो है अपलोड करना आपसे, आपको चालीस से सौ के बीच में आपका फ़ोटो होगा, साइज होगा, यहाँ से अपना फ़ोटो अपलोड करेंगे आप। उसके बाद यहाँ से सिग्नेचर अपलोड करेंगे, बीस से पचास के बी के बीच में आपके सिग्नेचर होंगे, वो यहाँ से अपलोड करेंगे आप। जैसे इस पर आप अपलोड करते हैं उसके बाद यहाँ से आप प्रीव्यू देखेंगे। अगर आप प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो अपने फॉर्म का यहाँ से प्रीव्यू देख सकते हैं। अगर प्रीव्यू आपको नहीं देखना या देख लिया आपने, देखने के बाद यहाँ से सेव करके आप सेव एस कंटिन्यू करेंगे। मैं आपको जल्दी से फिलअप करके सेव एस कंटिन्यू करके दिखाता हूँ।
देखिए, जैसे ही आप अपने फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करते हैं, उसके बाद यहाँ से आप अपने एग्ज़ाम सेंटर को चूज़ करेंगे। आपको दो एग्ज़ाम सेंटर यहाँ से चूज़ करने हैं। यहाँ से अपने अकॉर्डिंग जहाँ पर आपका मन करे वहाँ पर आप चूज़ करते हैं। जैसे इसमें अहमदाबाद, बेंगलोर, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, गुवाहाटी, हैदराबाद, इंदौर, जयपुर, जम्मू, कोची, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, पटना, पुणे, रायपुर, कांची, रांची, आपका जहाँ पर मन करे वहाँ पर अपने अकॉर्डिंग यहाँ से एग्ज़ाम सेंटर दे सकते हैं आप। जैसे मैंने चंडीगढ़ देना है, उसके बाद यहाँ से अपना नेक्स्ट एग्ज़ाम सेंटर वो आप कहाँ पर देना चाहते हो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद यहाँ से सेव पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं, सेव एस कंटिन्यू पर आप क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ से देखिए जो आपके फॉर्म का प्रीव्यू हो आपको दिखा देगा यहाँ से कंप्लीट। यहाँ से आप अपनी अच्छी से जानकारी को अच्छे से चेक कर लेंगे, सभी जानकारी आप क्वालिफिकेशन की डिटेल अच्छे से चेक कर लेंगे आप। उसके बाद यहाँ से अपने एग्ज़ाम सेंटर भी आप अच्छे से चेक कर लेंगे। ये जो आपने एग्ज़ाम सेंटर दिए हैं दिल्ली और चंडीगढ़, यहाँ से अपने अकॉर्डिंग जो भी आपके पास वो दे सक देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से I agree पर आप क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ से आप सबमिट करेंगे। अगर आप अपने फॉर्म में कुछ एडिट करना चाहते हैं तो यहीं से आप एडिट कर सकते हैं। इसके बाद आप कोई अपने फॉर्म में एडिट नहीं कर पाएंगे, इसलिए आप अपनी अच्छी से जानकारी को अच्छे से फिलअप कर लेंगे, अच्छे से जानकारी को चेक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आप सबमिट करेंगे। देखिए यहाँ से आप सबमिट करेंगे, यस I confirm पर आप क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं, देखिए जो आपकी फ़ीस आपको पे करनी है, अब यहाँ में एक पेमेंट पर आप क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ से आप रिडायरेक्ट कर दिए जाते हैं पेमेंट के ऑप्शन पर। यहाँ से देखिए जो आपकी फ़ीस लगेगी जनरल कैटेगरी के लिए वो पाँच सौ रुपये फ़ीस है इसकी लगेगी। यहाँ से आप जैसे चाहे वैसे अपनी फ़ीस पे कर सकते हैं, debit card, net banking, wallet, net banking, जिससे चाहे आप वैसे अपनी फ़ीस वो पे करेंगे। यूपीआई से भी कर सकते हैं, पेटीएम भी से भी कर सकते हैं, गूगल पे से भी कर सकते हैं, जैसे चाहे उस पर आप अपनी फ़ीस पे करेंगे। जो फीस लगेगी आपकी पाँच सौ रुपये फ़ीस लगेगी जनरल कैटेगरी के लिए। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस है। एससी एसटी के लिए इसमें कोई फ़ीस नहीं और फीमेल कैंडिडेट के लिए इसमें कोई फ़ीस नहीं रखी गई है। देखिए मैं आपको फ़ीस पे करके दिखाता हूँ कैसे अपनी फ़ीस आपको पे करनी है। देखिए जैसे ही आप फ़ीस पे कर देते हैं, आपका फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाता है। इसका प्रिंट आउट निकाल के आप अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर के लिए। ऐसे अपना ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं आप बिना किसी गलती के। मैं आपको बता दूं, मैं आपके लिए ऐसे ही अपडेट लेकर आता रहता हूं इस चैनल पर। आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। आपके लिए मैं कोई नेक्स्ट अपडेट लेके आऊँ ऐसी, तब से पहले सबसे पहले आपको अपडेट मिले, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना। अब भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में।